गुड मॉर्निंग बच्चो तो एक और वेडियो में आप सभी का स्वागत है आज का वेडियो जो है ना वो कनाश 10 का है टाइम टेवन का ठीक ना कनाश 10 का टाइम टेवन आप सोच रहोगे कि अब कौन सा रूटीन आया है तो देखिए आपका प्रथम साबदिक परिक्षा यानी first terminal exam पिछने मेंने हो चुका है लेकिन अब आपका second terminal exam का भी date आ चुका है तो आज हम लोग देखेंगे कि second terminal exam आपका किस दिन होगा किस समय होगा और फिर कनाश 10 का कब से होगा तो और इसके बाद अगर आप सोच रहोगे कि direct final exam होगा तो नहीं इसके बाद आपका एक तारिक से एक्जाम शुरू है, किस तारिक से शुरू है 20 तारिक से, तो हम आपको बता दे कि एक्जाम दो सिटिंग में है एक फर्स्ट सिटिंग और दूसरा सकेंड सिटिंग लेकिन सकेंड सिटिंग में आपका जो है वो 20 तारिक से है, जिस दिन पढ़ता है क्या मंगरदवार, तो first दिन जो आपका subject है वो है inductive subject, अगर इसको हिंदी में पूछा जाए, तो ethic besides, ठीक है ना, यानि अगर कोई बच्चा inductive subject यानि extra subject लिया हो, तो आपका वो first दिन 20 तारिक को जाना है, नहीं तो नहीं जाना, फिर आपका देखिए, दूसरा होता है, 21 तारिक को, जो की आपका बूधवार का दिन पढ़ता है, तो उस दिन आपका जो exam है, वो English का है, ठीक है ना, यानि आप बोल सकते हो कि first exam जो है, वो English का है, क्योंकि inductive subject लियाग बच्चों का नहीं होता है, 100 में दो ही होते हैं, जिसमें की हो सकता है, उसके बाद देखिए, तीसरा दिन आपका है, 22 तारिक, 22 तारिक आपका थ्रश्डे, यानि गुरू बार पड़ता है, तो इस दिन जो आपका मात्री भासा का exam होगा, यानि हिंदी का, ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे, 20 तारिक को जिस दिन हमारा पड़ता है, तो 24 तारिक को आपका है, दुतिय मात्री भासा, यानि संस्क्रीत, ठीक है, फिर आपका देखिए, 25 तारिक को संडे पड़ता है, 26 को exam नहीं है, यानि आपका बीच में दो दिन का gap है, बीच में कितने दिन का gap है, दो दिन का, तो आपका पड़ता है, 27 तारिक जो कि आपका पढ़ता है Guru Bar और इस दिन आपका Exam नहीं है तो अब आप सोच रहे होगे न कि Class 9th का एक दिन बर किसे गया, सोच रहे होगे न, तो देखिए बीच में एक दिन Sunny Bar पर आना तो Sunny Bar में 1st Sitting का Exam है लेकिन 2nd Sitting का Exam नहीं है, तो इसे ने आपका एक दिन जो है कनास नाइन्थ का बर गया तो इस प्रकार से देखिए यह हमारा कनास टेंथ का टोटन रूटिंग एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं आपका फर्स्ट सिटिंग सिर्फ कनास टेंथ का एक्जाम है देखिए अगर आप नहीं भी दोगे ना तो थोड़ा बहुत परिसानी होगा लेकिन काम चट जाएगा लेकिन अब देखिए हम आपको बताते हैं कि एक्जाम देना जरूरी क्यों है देखिए यह बाला एक्जाम भी आपका 3 गंटा 15 मिनट का है वो भी आपका 3 गंटा 15 मिनट का होगा जो आपका फाइनल एक्जाम में जिस प्रकार के प्रस्ण पूछे जाएंगे उसी प्रकार का आपका इसमें पूछा जाएगा तो जिससे कि आपको 400 गुना फाइदा होगा जानी अगर अभी आप देते हो ना तो आपको क्या फाइनल एक्जाम में बहुत अधिक फाइदा होगा बहुत अधिक आपको बेनिफिट प्रोफिट 15 पॉइंट मिनेगा तो इसी नहीं आप लोग सभी एक्जाम को जरूर दे अभी से तैयारी में जूट जाए तो इसी प्रकार से अगर आपके मित्र भी है जो कि कनाश्टेंथ में पढ़ते हैं अगर उनको इनकी जानकारे नहीं है तो उनको भी ये वीडियो सेयर करके बता दे चन्ये मिनते हैं वच्चो आप सभी से नेक्ट वीडियो में धन्यवाद जहन